हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित। और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे अपने फ़ोन के आइकन्स को और कैसे आप अपने फ़ोन के नोटिफिकेशन पैनल को बिल्कुल Android 12 update की तरह बना सकते हो, वही विदाउट Android 12 update को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस इसके लिए आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। तो गाइस आपको सिंपली अपने प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको सिंपली सर्च बार पे सर्च करना है क्यू लॉन्चर Android 12। तो गाइस आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो गाइस जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो यहाँ फर्स्ट एप्लीकेशन आएगी, आपको सिंपली इसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस ये थी अपनी फर्स्ट एप्लीकेशन। तो आपको दोबारा से सर्च बार पे सर्च करना है Android 12 कंट्रोल सेंटर। तो गाइस आपको सिंपली ये सर्च करना है। तो गाइस जैसे ही आप ये सर्च करोगे तो यहाँ फर्स्ट एप्लीकेशन आएगी, आपको सिंपली इसे भी अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस जैसे आप इन दोनों एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लो तो गाइस आपको सिंपली बैक करना है। तो गाइस बैक करने के बाद आपको सिंपली क्यू लॉन्चर को ओपन कर लेना है। तो गाइस जैसे आप क्यू लॉन्चर ओपन कर लोगे तो यहाँ एक ऑप्शन होगा लेट्स गो, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ दो ऑप्शन होंगे, स्किप और नेक्स्ट। तो आपको सिंपली नेक्स्ट करना है। और गाइस जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ आप देख सकोगे आपको ऑप्शन होंगे क्लासिक थीम्स और सर्कल थीम्स। तो गाइस क्लासिक थीम्स हमारा वो वाला है जो हमारे फ़ोन में पहले से आइकन रहते हैं, और सर्कल थीम्स वो वाला है जो हमारे आइकन्स हैं वो सर्कल की तरह हो जाएंगे। तो आपको सिंपली यहाँ सर्कल थीम सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइस जैसे आप सर्कल थीम सेलेक्ट कर लो तो गाइस इसके नीचे दो ऑप्शन होंगे, प्रीवियस और नेक्स्ट। तो आपको सिंपली नेक्स्ट करना है। तो गाइस जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ दो स्टाइल होंगे, क्लासिक स्टाइल और एंड्रॉयड क्यू स्टाइल। तो आपको simply Android Q style select कर लेना है। तो गाइस जैसे ही आप एंड्रॉयड क्यू स्टाइल सेलेक्ट कर लो तो आपको सिंपली नेक्स्ट करना है। तो गाइस जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ तीन ऑप्शन होंगे, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल प्लस सेक्शन।
तो गाइस मैं यहाँ सिंपली वर्टिकल सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो गाइस जैसे आप कोई सा भी सिलेक्ट कर लो तो आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ तीन ऑप्शन होंगे, स्मॉल 90 परसेंट, नॉर्मल 100 परसेंट और लार्ज 110 परसेंट। तो गाइस इनका मतलब है अगर आप इनमें से कोई सा भी सिलेक्ट करते हो तो गाइस जो आइकन है आप उनका जो साइज है वो खुद सिलेक्ट कर सकते हो। तो गाइस जैसे आप कोई सा भी साइज सिलेक्ट कर लो तो आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ दो ऑप्शन होंगे, सेट डिफ़ॉल्ट लॉन्चर और लेटर। तो आपको सिंपली सेट डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पे क्लिक करना है। और गाइस जैसे ही आप सेट डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पे क्लिक करोगे तो यहाँ सिंपली आपको इसे अप्लाई कर देना है। तो गाइस जैसे आप इसे अप्लाई कर दोगे तो यहाँ दो ऑप्शन होंगे, जस्ट वंस और ऑलवेज। तो आपको सिंपली ऑलवेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप ऑलवेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकोगे जो हमारे फ़ोन के आइकन्स हैं वो बिल्कुल Android 12 update की तरह हो चुके हैं। यहाँ आप देख सकते हो जो हमारे फ़ोन के आइकन्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहे हैं। तो गाइस ये तो अभी आधा ही सेटअप है Android 12 update का। अभी हम नोटिफिकेशन पैनल भी चेंज करेंगे बिल्कुल Android 12 update की तरह। गाइस जो मैंने दूसरी एप्लीकेशन बताई थी आपको सिंपली उसे ओपन कर लेना है। तो गाइस जैसे ही आप दूसरी एप्लीकेशन ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो गाइस यहाँ चार ऑप्शन होंगे, तो आपको सिंपली इसे ओपन कर देना है। तो गाइस जैसे ही आप फर्स्ट वाला ऑप्शन ऑन करोगे तो यहाँ आपको Android 12 पे क्लिक करने के लिए कहेगा, तो आपको सिंपली यहाँ इसे परमिशन दे देना है। और गाइस यहाँ दो ऑप्शन होंगे, अलाउ और डैनी, तो आपको सिंपली इसे अलाउ कर देना है। तो गाइस जैसे आप इसे अलाउ कर दो तो आपको सिंपली बैक करना है और बैक करने के बाद दूसरा ऑप्शन ऑन करना है। तो गाइस जैसे ही आप दूसरा ऑप्शन ऑन करोगे तो यहाँ परमिशन मांगेगा, तो आपको सिंपली इसे अलाउ कर देना है। तो गाइस जैसे आप इसे अलाउ कर दोगे तो आपको सिंपली बैक करना है। तो गाइस जैसे आप बैक करोगे तो यहाँ इनेबल नोटिफिकेशन होगा, तो आपको सिंपली इसे भी ऑन कर देना है। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करोगे तो यहाँ Android 12 पे क्लिक करने का कहेगा और यहाँ इसे भी अलाउ कर देना है। तो गाइस यहाँ दोबारा दो ऑप्शन आएंगे, डैनी और अलाउ, तो आपको सिंपली अलाउ कर देना है। तो गाइस जैसे आप अलाउ कर दो तो आपको सिंपली बैक करना है और बैक करने के बाद यहाँ फोर्थ ऑप्शन होगा सिम चेंज परमिशन, तो आपको सिंपली इसे भी ऑन कर देना है। तो गाइस यहाँ दो ऑप्शन आएंगे, अलाउ और डोंट अलाउ, तो आपको सिंपली इसे भी अलाउ कर देना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ चारों परमिशन अलाउ कर दो तो आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा।
तो गाइज यहाँ जो हमारा नोटिफिकेशन पैनल का जो सेटअप है वो पूरी तरह से सेट हो चुका है। तो आपको सिंपली बैक करना है और गाइज जैसे आप बैक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो जो हमारा फ़ोन है वो पूरी तरह से Android 12 update की तरह लग रहा है। और गाइज जो हमारा फ़ोन है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लुक दे रहा है। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड है बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.